तो आज हम क्या पढ़ेंगे कहानी सुनेंगे ना आपको कहानी सुनना अच्छा रगता है तो चलो आज हम एक कहानी सुनेंगे लिटिल ड्रैप राइडिंग होड एक समय के बात है एक चोटी सी प्यारी सी लड़की थी बिल्कुल तोहारी बरा वो हमेशा रैड तलर की राइडिंग होड खेंती थी इसलिए सब उसे लिटिल रैड राइडिंग होड बुलाते थे एक दिन उसके माँ उसे बुलाई बेटी तुम्हारी नानी माँ बीमार है ना तुम उनके लिए ताजा पुकिश और जड़ी भुटी ले जाओगे लिटिल रैड बा पड़ी ओड बीटिल रैड राइडिंग होड चलते चलते अपने रास्ते जा रही थे तभी उसे जाडियों से एक आवाज आई अचानक से एक बड़ा असा भैडिया उसके सामने आया भैडिया ने पूछा कहा जा रही हो तुम्हारी बड़ा बेटा तो भैडिया ने बोल कहा जा रही हो तुम तेज़े रैडिंग रूरी मैं अपनी नानी मा के गल जा रही हूं वो बीमार है ना तो उनके लिए ताजा कूकिस अजड़ी मुठी बे जा रहे हूं बच्च्चों तुम अपने नानी के गल जाते हो जाते हो तुम्हारे घर में कौन-कौन है दादा, दादी, मामा, माई, बाई नहें, मगुई, बापा, सब है दादी है दादी आपको कहाने सुनाते है सुनते हो पढ़ाई करते हो पिने आटी दिलाओ तुम्हारे जादी